इस वीडियो में आप सीखेंगे Decimal नंबर्स को डिटेल में, और इसे सिखाने के लिए मैंने आपके लिए कुछ एग्जाम्पल भी लेकर आया हूं इस वीडियो में। इन एग्जाम्पल की मदद से मैं आपको Decimal नंबर का यूज़ करना सिखाऊंगा। Decimal को हिंदी में दशमलव और इंग्लिश में Decimal कहा जाता है मैथमेटिक्स की भाषा में, लेकिन इसे हम लोग अपनी भाषा में एक बूंदी या फिर पॉइंट भी कहते हैं। ये पॉइंट जो लगा हुआ है इसे बूंदी या पॉइंट भी हम लोग कहते हैं। तो इन एग्जाम्पल्स की शुरुआत करने से पहले आइए इसके छोटे से कंसेप्ट को हम समझ लेते हैं, और इसके कंसेप्ट को समझाने के लिए इन्हीं नंबर्स का इस्तेमाल करके मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है 4.3, तो मैंने 4.3 लिख लिया। यहाँ पर एक नंबर लिखा हुआ है 12 यानी 12, तो मैंने 12 लिख लिया। यहाँ पर एक नंबर लिखा हुआ है 0.48, तो मैंने एक नंबर ये लिख लिया 0.48। तो ये इतने नंबर मैंने लिख लिए। अब इसमें आप देखिए किसी नंबर्स में अगर दशमलव पहले से लगा हुआ है पॉइंट तो आपको दिखाई देगा तो ठीक है, और उस नंबर के पॉइंट के बाद में कोई नंबर है तो वो भी आपको दिखाई देगा, और उसके बाद में कोई नंबर नहीं है तब आप अपने मन से ये मान सकते हैं उसके बाद में ज़ीरो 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 होंगे बहुत सारे। तो अगर आपको ज़रूरत पड़ेगी ज़ीरो की तो आप लगाएंगे, नहीं तो आपको लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। दशमलव के बाद जो नंबर है उनका यूज़ होता है, वो उसकी वैल्यू होती है तो वो पहले से लगा हुआ दिखाई देगा, और ज़ीरो का कोई यूज़ नहीं होता है तो ज़ीरो हम लोग लगाते भी नहीं है। यहाँ पर दशमलव पहले से लगा हुआ है तो ठीक है, आपको दिख रहा है 3 है तो भी ठीक है, और इसके बाद कोई नंबर नहीं है तो यहाँ पर भी आप ज़ीरो ज़ीरो मान सकते हैं। लेकिन किसी नंबर में अगर दशमलव पहले से लगा हुआ ना दिखाई दे तब आपको ये बात मालूम होनी चाहिए कि उस नंबर के सबसे लास्ट में राइट साइड में दशमलव होता है, यानी कि 12 में सबसे लास्ट में यहाँ पर दशमलव होगा, जो कि पहले से लगा हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। क्यों नहीं दिखाई दे रहा है? क्योंकि इसके बाद कोई नंबर है नहीं। यहाँ दशमलव के बाद नंबर था इसलिए पहले से दशमलव लगा था, यहाँ दशमलव के बाद नंबर था पहले से ही तो पहले से आपको दशमलव लगा हुआ दिखाई दिया। यहाँ दशमलव के बाद कोई नंबर है नहीं इसलिए लगा हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। अब इसके बाद कोई नंबर नहीं है तो क्या नंबर होगा? यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो होगा। तो यहाँ पर ज़ीरो होते हैं पहले से, मगर इन ज़ीरो का कोई यूज़ नहीं, इसलिए पहले से लगा हुआ दिखाई नहीं देता है। तो अगर आपको इसका इस्तेमाल करने में मल्टीप्लाई divide या कुछ भी करने में अगर ज़ीरो की ज़रूरत पड़ रही है तो आप लगा सकते हैं, और दशमलव आपको पता चल गया है सबसे लास्ट में राइट साइड में होगा। तो ये इस वीडियो का छोटा सा कंसेप्ट था। तो अब इस वीडियो का पहला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है 4.3 प्लस 12, यानी कि 4.3 तो लिखा हुआ है, उसके बाद 12 लिखा हुआ है। तो 12 हमें लिखना है, मगर इसको जोड़ने से पहले आपको ये बात मालूम होनी चाहिए कि जब भी जोड़ा जाता है तो दशमलव के नीचे दशमलव रखा जाता है। तो 12 में तो दशमलव है नहीं, मगर मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ 12 में यहाँ पर दशमलव होगा और उसके बाद ज़ीरो ज़ीरो जितने भी आप चाहें लगा सकते हैं। तो 12 में दशमलव यहाँ पर होगा और दशमलव के नीचे दशमलव रखा जाता है तो दशमलव यहाँ रख देंगे उसके बाद 12 इस तरह से लिखेंगे, जो नंबर आगे जा रहा है आगे जाने देंगे, जो बाद में जा रहा है बाद में जाने देंगे। तो एक ज़ीरो यहाँ पर लगा लेंगे इस तरह से। तो इस तरह से जोड़ा जाता है। अगर दशमलव नहीं है तो आप दशमलव इस तरह से लगा लेंगे, दशमलव के नीचे दशमलव। अब इसको हमें जोड़ना है तो सिंपली इसको जोड़ लेंगे, थ्री और ज़ीरो मिला के थ्री हो जाएगा, दशमलव के नीचे दशमलव ही आ जाएगा, फोर और टू मिला के सिक्स हो जाएगा, वन का वन आ जाएगा। तो इस तरह से नंबर को जोड़ा जाता है। और माइनस करने में भी दशमलव का ध्यान रखा जाता है, दशमलव के नीचे दशमलव ही आना चाहिए। तो यहाँ लिखा हुआ है 25.2, तो 25.2 लिख दिया। उसके बाद 2.1 माइनस करना है तो दशमलव के नीचे पहले दशमलव लगा देंगे और दशमलव के बाद में जो नंबर है वो बाद में लिख देंगे, पहले जो नंबर था वो पहले लिख देंगे। अब इसको हमें माइनस करना है तो सिंपली इसको माइनस कर देंगे। तो माइनस कैसे करेंगे, दो में से एक घटाएंगे एक बचेगा, दशमलव के नीचे दशमलव ही लगाएंगे। उसके बाद पाँच में से दो घटाएंगे तो तीन बचेगा, यहाँ दो का दो आ जाएगा। तो इस तरह से माइनस हो गया। इस तरह से पहला सवाल और दूसरा सवाल हमारा कंप्लीट हो गया। आइए अब मल्टीप्लाई करना देखते हैं। तो जोड़ने और घटाने में दशमलव के नीचे दशमलव रखा जाता है, लेकिन जब मल्टीप्लाई करने की बात आती है तो दशमलव के नीचे दशमलव रखना ये ज़रूरी नहीं है, इसका एक अलग रूल होता है। तो इसे आप ध्यान से देखिए। यहाँ पर लिखा हुआ है 2.12, तो यहाँ हम लिखेंगे 2.12 इस तरह से। उसके बाद दशमलव के नीचे दशमलव रखना ज़रूरी नहीं है मल्टीप्लाई करने में, तो हम यहाँ पे 3.1 किसी भी तरह से ऐसे लिख सकते हैं। उसके बाद मल्टीप्लाई का निशान लगाएंगे और अब इसका सिंपली मल्टीप्लाई करेंगे। तो पहले तो मल्टीप्लाई करिए, मान लीजिए यहाँ दशमलव नहीं लगा हुआ है तो मल्टीप्लाई करेंगे, राइट से लेफ्ट साइड का ध्यान रखेंगे, यानी इधर से इधर की तरफ जाएंगे। तो इधर पहले थ्री वन है, वन का ऊपर वाले में मल्टीप्लाई इधर से इधर करेंगे, वन का टू में, फिर वन में, फिर टू में। वन का टू में मल्टीप्लाई करेंगे टू आएगा, वन का वन में मल्टीप्लाई करेंगे वन आएगा, वन का टू में मल्टीप्लाई करेंगे टू आएगा। फिर नीचे एक क्रॉस का निशान लगाएंगे, फिर राइट से लेफ्ट में आए, वन का हो गया, अब थ्री पे आए, थ्री को उठाएंगे, फिर राइट से लेफ्ट में थ्री का टू में मल्टीप्लाई, फिर वन में, फिर टू में मल्टीप्लाई करके यहाँ नीचे लिखेंगे। थ्री का टू बार मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री टू जा सिक्स होता है लिख देंगे, थ्री वन जा थ्री होता है लिख देंगे, थ्री टू जा सिक्स होता है सिक्स लिख देंगे। उसके बाद लाइन को खींच के इसको सिंपली हम इसको जोड़ लेंगे। तो दो के नीचे कोई नंबर नहीं है, दो आ जाएगा, वन और सिक्स मिला के सेवन हो जाएगा, थ्री और टू मिला के फाइव हो जाएगा, और सिक्स के ऊपर कोई नंबर नहीं है तो सिक्स का सिक्स आ जाएगा। ये हमने जोड़ लिया, ये मल्टीप्लाई कंप्लीट हो गया। अब आती है बात दशमलव लगाने की, यानी ये पॉइंट किस तरह से लगाएं। तो पॉइंट में राइट साइड से लेफ्ट साइड का ध्यान रखेंगे, राइट से लेफ्ट में गिनिए कितने नंबरों के बाद में दशमलव लगा है, एक दो, दो नंबर के बाद यहाँ पर ऊपर दशमलव लगा हुआ है, यहाँ नीचे राइट से लेफ्ट साइड में एक नंबर के बाद दशमलव लगा हुआ है तो एक यहाँ लिख देंगे। इसको जोड़िए कितना हो गया थ्री, यानी तीन आया। तो टोटल आपको फाइनल आंसर में तीन नंबरों के बाद दशमलव लगाना है। यहाँ पर राइट से लेफ्ट में एक दो तीन, तीन नंबर के बाद यहाँ पे दशमलव लग जाएगा। तो ये आपके मल्टीप्लाई का इस तरह से मल्टीप्लाई में दशमलव का इस्तेमाल किया जाता है। आइए अब अगले सवाल को देखते हैं।
तो जोड़ने और घटाने में दशमलव को दशमलव के नीचे रखा जाता है, मल्टीप्लाई करने में दशमलव का इस्तेमाल आप सीख चुके हैं, और divide करने में दशमलव का एक उसका भी अलग रूल होता है, तो इसको भी आप ध्यान से देखिए स्क्रीन पर। यहाँ लिखा हुआ है 20.01, तो यहाँ हम लिखेंगे 26.01 ये लिख दिया। उसके बाद divide है तो divide के साइन की जगह पे इस तरह की लाइन खींच सकते हैं, उसके बाद जो नंबर लिखा हुआ है उसको नीचे लिख सकते हैं। तो divide में इस तरह से नंबरों को लिखा जाता है, तो 0.48 इस तरह से हमने लिख दिया। अब इसके रूल को समझिए, divide करने में दशमलव जो नीचे लगा हुआ है उसको अगर आपका मन है इधर ले जाने का तो ले जा सकते हैं, आपका मन है इधर ले जाने का तो भी ले जा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मगर इसमें आपको ध्यान ये रखना है कि अगर इधर वाले नंबर को इधर ले जा रहे हैं तो ऊपर वाले दशमलव को भी इधर ले जाना पड़ेगा आपको। अगर नीचे वाले दशमलव को इधर ले जा रहे हैं तो ऊपर वाले दशमलव को भी इधर ले जाना पड़ेगा। यानी कि अगर दशमलव को हम इधर ले आएँ तो ऊपर वाले दशमलव को भी हम इधर लेकर आएंगे। तो यहाँ लिखेंगे 2.6 और 0 1 लिखेंगे, नीचे लिखा हुआ था 0.48 तो दशमलव यहाँ पर आ जाएगा, तो 0.48 हो जाएगा और यहाँ दशमलव आ जाएगा। इससे पहले कोई नंबर नहीं तो ज़ीरो आप अपने मन से लगा दे सकते हैं ताकि दशमलव अच्छी तरह से दिखाई दे। तो एक तरीका तो इसको लिखने का ये वाला है, और इसी नंबर को लिखने का एक दूसरा तरीका ये है कि दशमलव को हम इधर ले जाएं तो क्या हो जाएगा, तो दो नंबर अगर दशमलव इधर ले जाएं इधर वाले में से तो ऊपर भी दो नंबर इधर ले जाना पड़ेगा, तो हो जाएगा 2601 और दशमलव यहाँ आ जाएगा और नीचे वाले में भी हो जाएगा 48 दशमलव यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद कोई नंबर नहीं तो ज़ीरो लगा दीजिए, इसके बाद कोई नंबर नहीं तो ज़ीरो लगा दीजिए। अब आपका देखिए इस तरह से भी लिख सकते हैं। तो दशमलव का इस्तेमाल divide में इस तरह से किया जाता है। मुझे उम्मीद है आपको जोड़ना, घटाना, गुणा और भाग करना सभी में दशमलव का इस्तेमाल करना अच्छी तरह से आ गया होगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि इस वीडियो को देखकर हर एक आदमी, हर एक बच्चा फ़ायदा उठा सके। मैं फिर हाजिर होऊंगा किसी और नई वीडियो में, जब तक के लिए आप बने रहिए JAK SIR के साथ।